नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र 27 फरवरी से राज्यपाल ने दी मंजूरी। Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र 27 फरवरी से शुरू होगा। इसकी स्वीकृति राज्यपाल रमेश बैस ने दे दी है। यह सत्र 24 मार्च तक चलेगा। अब इस प्रस्ताव को 8 फरवरी को होने वाली कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। इसके बाद तय होगा कि सरकार किस दिन अपना बजट पेश करेगी। जानकारी के अनुसार Hemant सरकार 1 से 3 मार्च के बीच अपना बजट पेश कर सकती है। Hemant सरकार का यह चौथा बजट होगा जिसमें सरकार वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए अपना बजट पेश करेगी। बता दें, केंद्र सरकार की तरह राज्य का बजट भी 2024 के चुनाव के मद्देनजर चुनावी बजट ही होगा। बजट गांव, ग्रामीण और गरीबों पर फोकस होगा। विभिन्न विभागों द्वारा अपने अपने विभाग की अनुदान मांगों को तैयार कर लिया गया है और अब इसे अंतिम रूप दिया जा रहा है। इसके पूर्व Hemant सरकार ने बजट को लेकर चर्चा और परिचर्चा का भी आयोजन किया। सरकार ने दावा किया है कि यह बजट Jharkhand के गांव, गरीब और किसानों को देखते हुए पेश किया जाएगा। कई तरह के लोक लुभावने घोषणाएं सरकार के चौथे बजट में देखने को मिलेंगी। जैक बोर्ड ने की मैट्रिक इंटर परीक्षा को लेकर तैयारी पूरी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने इंटर और मैट्रिक को लेकर जिला शिक्षा विभाग की ओर से तैयारी पूरी कर ली गई है। जिले में मैट्रिक व इंटर की प्रैक्टिकल परीक्षा पहले होगी। इसकी तिथि घोषित कर दी गई है। स्कूलों में यह परीक्षा सात फरवरी से शुरू होगी। डीईओ भूतनाथ राजवार ने बताया है कि सभी स्कूलों व इंटर कॉलेजों में प्रैक्टिकल परीक्षा के लिए उत्तर पुस्तिका समेत अन्य जरूरी सामान उपलब्ध कराए जा रहे हैं। मैट्रिक और इंटर की बोर्ड परीक्षा 14 मार्च से शुरू हो रही है। पहले दिन वोकेशनल कोर्स की परीक्षा होगी। वहीं 15 मार्च से मुख्य विषय की परीक्षा होगी। धनबाद में मैट्रिक के लिए 103 केंद्र बनाए गए हैं। इस परीक्षा में जिला के तीस हज़ार नौ सौ इकतीस विद्यार्थी शामिल होंगे। वहीं इंटर की परीक्षा के लिए अठासी परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। इसमें सत्ताईस हज़ार नौ सौ उनहत्तर विद्यार्थी इंटर की परीक्षा में देंगे। चार फरवरी को झामुमो का इक्यावनवां स्थापना दिवस। Jharkhand मुक्ति मोर्चा का इक्यावनवां स्थापना दिवस समारोह शनिवार चार फरवरी को धनबाद के गोल्फ ग्राउंड में होगा। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। 200 फीट लंबा और 80 फीट चौड़ा पंडाल में बैठने के लिए 5000 कुर्सियां का इंतजाम किया गया है। पार्टी के झंडे एवं बैनर से पूरा शहर पटा हुआ है। झामुमो नेता अमितेश सहाय ने बताया है कि इस बार कार्यक्रम दोपहर दो बजे शुरू होगा। पार्टी अध्यक्ष शिबू सोरेन और मुख्यमंत्री सह कार्यकारी अध्यक्ष Hemant सोरेन हवाई मार्ग से धनबाद पहुंचेंगे। दोपहर में डेढ़ बजे धनबाद उतरेंगे। कार्यक्रम शाम साढ़े चार बजे तक चलेगा। इसके बाद हवाई मार्ग से दोनों Ranchi लौट जाएंगे। इस कार्यक्रम में कई मंत्री और विधायक भी मौजूद रहेंगे। बता दें, कार्यक्रम स्थल पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।
बारह फरवरी को पूरे राज्य में लगेगा ऊर्जा मेला, बिजली और बिल की समस्याओं का होगा समाधान। ऊर्जा मेला के दूसरे चरण के तहत 12 फरवरी को Ranchi सहित पूरे राज्य में ऊर्जा मेला का आयोजन किया जाएगा। इसमें बिजली उपभोक्ताओं के बिजली और बिजली बिल से संबंधित समस्याओं का समाधान किया जाएगा। यह निर्णय शुक्रवार को कमर्शियल निदेशक मनीष कुमार की अध्यक्षता में क्षेत्रीय अधिकारियों के साथ बैठक में ली गई। इस दौरान अफसरों के साथ ऑनलाइन समीक्षा भी हुई। बैठक में कार्यकारी निदेशक Arvind Kumar, GM Shubhankar Jha, deputy GM Anjana Shukla Das सहित कई उपस्थित थे। बैठक में विगत माह 400 करोड़ से अधिक राजस्व प्राप्ति पर टीम को बधाई दी गई। निर्देश दिया गया है कि इसी तरह से सभी योजनाबद्ध तरीके से कार्य करते रहे और राजस्व बढ़ाए। मनरेगा के लंबित योजनाओं को समय पर पूरा करे अधिकारी। मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने सभी उप विकास आयुक्तों को मनरेगा अंतर्गत संचालित योजनाओं के सफल क्रियान्वयन पर जोर दिया है। उन्होंने कहा है कि सभी लंबित योजनाओं को ससमय पूरा करें ताकि ग्रामीणों को सीधा लाभ पहुंचे। मनरेगा आयुक्त शुक्रवार को सभी जिला के उप विकास आयुक्तों के साथ वर्चुअल बैठक कर रही थी। इस दौरान उन्होंने संचालित योजनाओं की जिलावार जानकारी भी ली। मनरेगा अंतर्गत मानव दिवस श्रृंखला में आवश्यक प्रगति लाने का भी निर्देश दिया गया। मनरेगा आयुक्त ने जिन प्रमुख योजनाओं में तेजी लाने का निर्देश दिया, उनमें बिरसा हरित ग्राम योजना, वीर शहीद पोटोहो विकास योजना, आंगनबाड़ी योजना शामिल हैं। मनरेगा आयुक्त ने कहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा योजनाओं का चयन करें और योजनाओं को पूर्ण भी कराए। cm Hemant बोले, लोक कल्याणकारी होगा Jharkhand का बजट। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand का वर्ष 2023-24 का बजट लोक कल्याणकारी होगा, जिसमें एसटी, एससी, ओबीसी, अल्पसंख्यक सहित सभी वर्गों के लिए कुछ न कुछ खास होगा। राज्य के आदिवासी, दलित, शोषित, जरूरतमंद समुदाय सहित सभी वर्गों के सर्वांगीण विकास को ध्यान में रखकर एक बेहतर और समावेशित बजट बनाया जा सके, इसी सोच के साथ हमिन कर बजट अंतर्गत बजट पर राज्य की आम जनता एवं विशेषज्ञों से सुझाव लिए गए हैं। सभी के सुझाव के अनुरूप लोक कल्याणकारी बजट बनाना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। बजट में रोजगार सृजन व ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने पर विशेष फोकस किया जाएगा। मुख्यमंत्री शुक्रवार को Jharkhand मंत्रालय स्थित सभागार में वित्त विभाग द्वारा आयोजित बजट पूर्व गोष्ठी 2023-24 को संबोधित कर रहे थे। Ranchi के होटल रेडिसन ब्लू में होगा जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन। Jharkhand में जी ट्वेंटी देशों का दो दिवसीय शिखर सम्मेलन मार्च के पहले सप्ताह में Ranchi के होटल रेडिसन ब्लू में होगा। संभवतः दो व तीन मार्च को यह सम्मेलन हो सकता है। हालांकि अभी तिथि की घोषणाएं नहीं हुई है। जी ट्वेंटी देशों के प्रतिनिधिमंडल की सूची स्पष्ट होने के बाद तिथि पर अंतिम रूप से मुहर लगेगी। शुक्रवार को दिल्ली से आई केंद्रीय टीम ने Jharkhand मंत्रालय में Jharkhand के वरिष्ठ आईएएस, आईपीएस अधिकारियों के साथ बैठक कर जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की तैयारियों की जानकारी ली। यह पर्यटन स्थल की सुरक्षा से लेकर जी ट्वेंटी देशों के प्रतिनिधियों के ठहरने तक के पुख्ता इंतजाम होंगे।
पिछले कई दिनों से Ranchi व आसपास के पर्यटन स्थल जैसे प्रमुख लेक, जलप्रपात, पार्क आदि का अधिकारी जायजा ले चुके हैं। अनुबंध पैरामेडिकल कर्मियों ने राज्यपाल से मिलकर की अस्थायी करने की मांग। अस्थायीकरण की मांग को लेकर हड़ताल पर चल रहे तथा राजभवन के समक्ष अनशन पर बैठे अनुबंध पैरामेडिकल कर्मियों ने शुक्रवार को राजभवन में राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात की। बता दें, पाँच सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल ने राज्यपाल से सेवा अस्थायी करने से संबंधित ज्ञापन सौंपा तथा उस पर आवश्यक कार्रवाई करने के लिए राज्य सरकार को निर्देश देने का अनुरोध किया। राज्यपाल ने सारी बातें सुनने के बाद अनुबंध कर्मियों से कहा है कि राज्य सरकार को जरूरत है तभी अनुबंध पर पैरामेडिकल कर्मी सेवा दे रहे हैं। इस परिस्थिति में सरकार को उनके नियमितीकरण पर विचार करना चाहिए। उन्होंने शीघ्र ही स्वास्थ्य मंत्री को राजभवन बुलाकर अनुबंध कर्मियों की मांगों को उनके समक्ष रखने का आश्वासन दिया है। सतहत्तर सौ अड़सठ करोड़ वसूल कर खान एवं भूतत्व विभाग ने बनाया नया रिकॉर्ड। खान एवं भूतत्व विभाग ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में दो महीने शेष रहते ही पिछले वर्ष का रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिया है। यह काम सटीक लक्ष्य निर्धारण के साथ साथ नियमित निगरानी से ही संभव हुआ है। बता दें, गढ़वा, सिमडेगा, जमशेदपुर, गोड्डा एवं गिरिडीह समेत कुछ जिलों में स्थिति अभी बहुत खराब दिख रही है, लेकिन वहां भी सुधार की संभावनाएं बनी हुई है। इन जिलों में राजस्व वसूली पिछले वर्ष की तुलना में पचास फीसदी से भी कम है। पिछली सरकार के अंतिम वर्ष में खान विभाग की वसूली इक्यावन सौ पैंसठ करोड़ के आसपास थी और इस लिहाज से तीन वर्ष में राजस्व वसूली में शानदार इजाफा हुआ है। जनवरी महीने के अंत तक कुल राजस्व वसूली लगभग सतहत्तर सौ अड़सठ करोड़ रुपए के साथ Jharkhand नए कीर्तिमान की ओर बढ़ रहा है। सहाय खेल योजना शुरू, 16 से 18 फरवरी तक होगी प्रतियोगिता। मुख्यमंत्री आमंत्रण कप के बाद राज्य सरकार ने नक्सल प्रभावित पाँच जिलों चाईबासा, सरायकेला, खरसावां, खूंटी, गुमला व सिमडेगा के लिए सहाय खेल योजना की शुरुआत 20 जनवरी से की है। योजना के तहत फुटबॉल, हॉकी, एथलेटिक्स, वॉलीबॉल प्रतियोगिता होती है। एक साल पहले ही सभी जिलों को खेल किट व राशि आवंटित कर दी गई थी। गुमला के सदर प्रखंड बसिया सिसई में हो रही प्रतियोगिता में कई फुटबॉल खिलाड़ी नंगे पैर व कई बिना टी शर्ट प्रतिभा दिखा रहे हैं। अमित शाह की देवघर यात्रा से पहले हेमंत सोरेन ने dumka से बीजेपी पर साधा निशाना। भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेताओं में शुमार केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह की Jharkhand यात्रा से पहले सूबे के मुखिया हेमंत सोरेन ने केंद्र की सत्तारूढ़ पार्टी पर जोरदार हमला बोल दिया है। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष सह Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बीजेपी को व्यापारियों की पार्टी बताया है। उन्होंने कहा है कि खेती बाड़ी से इनका कोई लेना देना नहीं है। हेमंत सोरेन ने dumka में शुक्रवार को कहा है कि बीजेपी ने एक दो राज्यों को छोड़कर बाकी सभी जगहों पर खरीद फरोख्त करके सरकार बनाई है। इनकी परिभाषा ही ऐसी है, बीजेपी व्यापारियों की पार्टी है, खरीदो और बेचो उनका फॉर्मूला है।
Jharkhand में बनेगा कृषि विश्वविद्यालय और पशुपालन विश्वविद्यालय। Jharkhand में कृषि विश्वविद्यालय और पशुपालन विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी। यह घोषणा Jharkhand के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में आयोजित तीन दिवसीय किसान मेला के उद्घाटन समारोह में शुक्रवार को की। उन्होंने कहा है कि बीएयू में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की स्मृति में एक विशाल हाईटेक ऑडिटोरियम बनाने के लिए भी राज्य सरकार अनुदान देगी। उन्होंने कहा है कि बीएयू को एनडीआरआई करनाल और जीबी पंत कृषि एवं प्रौद्योगिक विश्वविद्यालय उत्तराखंड की तरह अग्रणी बनाने का प्रयास करना चाहिए। cm Hemant ने विशेषज्ञों संग की हमीन कर बजट पर चर्चा। Ranchi के प्रोजेक्ट बिल्डिंग स्थित Jharkhand मंत्रालय के सभागार में हमीन कर बजट के तहत वित्त विभाग द्वारा आयोजित बजट पूर्व गोष्ठी 2023-24 का आयोजन हुआ। इस गोष्ठी में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन विशेषज्ञों से उनकी राय जानी। इस दौरान कई विशेषज्ञ अतिथियों ने अपने सुझाव राज्य सरकार को दिए। इस मौके पर सीएम ने राज्य के आदिवासी, दलित, शोषित, जरूरतमंद समुदाय सहित सभी वर्गों के सर्वांगीण विकास को मद्देनजर रखते हुए एक बेहतर और समावेशी बजट बनाया जा सके, इसी सोच के साथ हमीन कर बजट अंतर्गत राज्य की आम जनता एवं विशेषज्ञों के सुझाव राज्य सरकार ने बजट से पूर्व लेने का काम किया। आप सभी के सुझाव के अनुरूप लोक कल्याणकारी बजट बनाना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। अमित शाह के स्वागत के लिए साढ़े चार लाख के फूलों से सज रहा बाबा मंदिर। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह संकल्प महारैली में शिरकत करने शनिवार को देवघर आ रहे हैं। बाबा नगरी आते ही सबसे पहले अमित शाह बाबा भोलेनाथ की शरण में आएंगे। बता दें, बाबा भोलेनाथ की पूजा अर्चना कर आशीर्वाद लेने के बाद संकल्प महारैली और अन्य कार्यक्रमों में शिरकत के लिए रवाना होंगे। गृह मंत्री अमित शाह के स्वागत में बाबा सहित आसपास के सुरक्षा व्यवस्था का पुख्ता इंतजाम होगा। सुबह के आठ बजे से लेकर मंदिर से उनके लौटने तक आम भक्तों की एंट्री बंद रहेगी। मंदिर में करीब 35 मिनट तक गृह मंत्री रहेंगे। पीडीएस पखवाड़ा में दुकान बंद रखने वाले नौ दुकानदारों को शो काज। पीडीएस सशक्तिकरण पखवाड़ा के दौरान लापरवाही बरतने वाले नौ पीडीएस दुकानदारों पर कार्रवाई की गई है। जिला आपूर्ति पदाधिकारी अल्बर्ट बिलुंग ने पीडीएस दुकानदारों को शो काज जारी किया है। शुक्रवार को औचक निरीक्षण के दौरान उनकी दुकान बंद पाई गई। दिन के करीब साढ़े बारह बजे भी सभी पीडीएस दुकान बंद पाई गई। पीडीएस सशक्तिकरण पखवाड़ा के दौरान कार्य अवधि में पीडीएस दुकान बंद रखने वाले दुकानदारों को 24 घंटे के अंदर कोताही एवं लापरवाही के संबंध में अपना स्पष्टीकरण देने का आदेश दिया गया। साथ ही अपनी दुकान से संबंधित शत प्रतिशत राशन कार्ड धारकों का डेटा दुरुस्त करने का निर्देश दिया गया। धन्यवाद।